Very good afternoon to all. जुड़ जाएं एक बार सभी। एलिमिनेशंस के टॉपिक में बीच बीच में लाता रहता हूं। इसका रीजन है कि ये टॉपिक थोड़ा सा उलझा हुआ होता है और बहुत परेशानी होती है, उसको मैं कोशिश कर रहा हूं कि सुलझाने की कि जितने बेहतर तरीके से मैं आपको करा सकूं। टॉपिक से होते हैं कि तीन चार नंबर के क्वेश्चन, कभी दो नंबर के क्वेश्चन देखने को मिलता है, लेकिन उनको कैसे कलेक्टिव वे में बहुत आसानी तरीके से पढ़ें। फर्स्ट टॉपिक हमने इससे पहले आप लोगों के लिए करा रखा था, है ना, और आज इसका सेकेंड लेक्चर होगा। एलिमिनेशंस की मैं बात करूं तो ये लेक्चर नंबर टू होगा, लेक्चर नंबर टू होगा एलिमिनेशंस की मैं बात करूंगा यहाँ तो, ठीक है ना, जो एलिमिनेशंस एंड Lamp के रिगार्डिंग होगा। ओके, तो मैं ज्यादा डिस्कशन यहाँ पे करने वाला नहीं हूँ। यहाँ पे जो है आज के जो टॉपिक है मैं उस पर बात करूंगा, क्योंकि टॉपिक फ्लुएंस में चलना बहुत जरूरी होगा हमारे लिए, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले इसका दूसरा लेक्चर हमने पहले करा रखा है और दूसरा ये हमारा लेक्चर होगा। सबसे पहले इसमें क्या जानना है, लास्ट क्लास में, good afternoon good afternoon, last class में हमने कहां छोड़ा था आपको, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैटर करता है। लास्ट क्लास में यूनिट वन के अंदर हमने आपको यहां छोड़ा था एलिमिनेशंस, जबकि आपको बताया गया था कि ये चीजें आपको अच्छे से समझाई जाएंगी, ये चीजें अच्छे से समझाई जाएंगी, तो इसके बारे में हम चर्चा थोड़ा सा कर लेते हैं। ओके प्रशांत जी, चलिए गुड आफ्टरनून गुड आफ्टरनून। अब मैं बात यहाँ पे कर लूँ, थोड़ी सी थोड़ी सी बात कर लूँ आप लोगों के साथ। एक सेकेंड एक सेकेंड, थोड़ा सा थोड़ी सी थोड़ी सी बात कर लूं आप लोगों के साथ, इसकी आवाज थोड़ी कम कर दूं, ठीक है। चलिए चलिए, लास्ट क्लास जहां मैंने छोड़ा था अब उस पर थोड़ी चर्चा हो जाए। लास्ट क्लास जहां मैंने छोड़ा था वहीं पे चर्चा हो जाए। चलिए चलिए, एक सेकेंड, चलिए चलिए चलिए, यहाँ पे क्या था, क्या बोला था, एलिमिनेशंस। एलिमिनेशंस और लुमेंस क्या होते हैं, चीजें बहुत कंफ्यूज करने वाला होता है, सबकी चर्चा करते हैं। एलिमिनेशंस क्या होता है कि कोई सोर्स ऑफ लाइट से अगर लाइट रिलीज हुआ है, उसके बाद जो रिफ्लेक्शन होते हैं, जो लाइट आपको ग्लो करता हुआ दिखता है कहीं ना कहीं, सपोज that ये अगर एक मोमबत्ती है, कैंडल है, तो इसका लाइट कहीं ना कहीं दिखता होगा ना, ये ये एलिमिनेशंस, और ये कहीं पे पड़ता है फिर वो चीजें दिखती है, तो ये क्या होते हैं, एलिमिनेशंस होते हैं। ये क्या होते हैं, एलिमिनेशंस होते हैं, ध्यान रखिएगा। और लुमेंस क्या होता है, जो सोर्स ऑफ कोई बॉडी जहां से कोई चीजें रिलीज होती है, यहां पे बात आती है लुमिनेंस की और यहां पे बात होती है इल्यूमिनेशंस की, इल्यूमिनेशंस की, ध्यान रखिएगा। इल्यूमिनेशंस और लुमिनेंस क्या होता है, लुमेंस होता है जैसे कोई बल्ब रिलीज कर रहा है, जो अपनी एनर्जी, जो लाइट रिलीज कर रहा है, और इल्यूमिनेशंस से होते हैं जो रिफ्लेक्शन होता है किसी लाइट का। अगर उसी चीज की चर्चा मैं कर, यहां करूं, ध्यान समझिएगा, तो क्या कर रहा हूं, light fall on the surface, है ना, किसी कोई लाइट जो है किसी सरफेस पे अगर फॉल कर रहा है, सपोज that इसी सरफेस पे, इसी सरफेस पे जो फॉल कर रहा है on the surface, this phenomena is called illuminance. Okay, illuminance यही illuminations, illuminance यही कहलाता है फेनोमेना। यानी एक लाइट, अभी जो मैं दिख रहा हूं लाइट के कारण तो रिफ्लेक्शन हो रहा है और इस बॉडी पे लाइट पड़ रहा है, वो आपको रिफ्लेक्शन होकर आपके पास जा रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं इल्यूमिनेशंस है। यानी और लुमेंस क्या होता है, जो सोर्स कोई लाइट को रिलीज करता है, कोई सोर्स लाइट जो रिलीज करता है वो होते हैं लुमेन। अगर कोई बल्ब खरीदते हो, देख रहा कोई बल्ब खरीदने जाते हो, सौ वाट का पहले बल्ब आता था, उस पर रहता था कि इसकी इल्यूमिनेंस होती है, आ, आ, लिखा रहेगा चौदह सौ लुमेन है, बारह सौ लुमेन है, अठारह सौ लुमेन है। क्या होता है इसकी मतलब हम सब चीज समझाएंगे आपको। चलिए यहां पे देखिए क्या कह रहा है, it is defined luminous flux. बच्चों ने यह भी बोला सर लुमिनस फ्लक्स क्या है, हम इसकी भी चर्चा भी करेंगे। क्या कह रहा है, luminous flux falling on a surface per unit area, यानी कोई जो लाइट है per unit area, suppose that ये कैंडल ही है, ये जो अपने लाइट को रिलीज किया होगा तो पर यूनिट एरिया, यानी पर यूनिट एरिया ये मतलब लगा लो इतना बड़ा एरिया जिसमें एक मीटर की साइज इधर से हो, एक मीटर की साइज यहां से हो, पर यूनिट एरिया उसी में बोलते हैं, उसी को डिफाइन किया जाता है क्या, किससे, इल्यूमिनेशंस, क्या किससे, इल्यूमिनेशंस। तो यहां पे it is defined as luminous flux falling on a surface per unit area, पर इकाई एरिया पे जितना लुमिनस फ्लक्स होता है वही कहलाता है इल्यूमिनेशंस। इसको हमने डिफाइन कराया था लास्ट टाइम। यहाँ पे देखिए इल्यूमिनेशंस को ई से अगर करा जाए तो ये कहता है टोटल फ्लक्स। कौन सा फ्लक्स, टोटल फ्लक्स। ये इलेक्ट्रिसिटी वाला फ्लक्स नहीं है, यहाँ लाइट का फ्लक्स है, टोटल फ्लक्स बटा क्या होगा आपका एरिया, बटा क्या है एरिया। अब ये टोटल फ्लक्स क्या है, यहाँ पे लुमिनस फ्लक्स है। टोटल फ्लक्स मतलब लुमिनस फ्लक्स। ये लुमिनस फ्लक्स क्या है कि लाइट की अपनी एक दायरा होती है, लाइट की एक दायरा होती है। अभी मैं बता रहा हूं टोटल फ्लक्स क्या होता है, यहां समझिएगा लुमिनस फ्लक्स क्या होता है। सपोज that luminous flux कहता है कि अगर ये कैंडल जल रहा है तो क्या किसी एक ही डायरेक्शन में जाएगा लाइट? नहीं, आपको कि नहीं सर, मल्टी डायरेक्शन में। क्या होगा, मल्टी डायरेक्शन में। तो हम कहेंगे मल्टी डायरेक्शन में जाएगा, मल्टी डायरेक्शन में जाएगा ऑब्वियसली, तो इसका दायरा भी तो बढ़ा, इसका दायरा भी तो बढ़ा। अब देखिए यहां पे बात होने लगती है रेडियन और स्टेरेडियन के। पहले चीजों को समझिएगा, radian and steradian, radian and steradian ये किस चिड़िया का नाम है, थोड़ा सा उसको समझ लेते हैं। रेडियन एंड स्टेरेडियन कहता है, रेडियन स्टेरेडियन कहता है कि देखिएगा रेडियन किसमें होता है, स्टेरेडियन किसमें होता है। अगर एंगल आपका इस एक्स और वाई एक्सिस में सिर्फ हो, वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस में हो, तब जो एंगल चलता है सिर्फ दो डायमेंशन, ये कौन सा डायमेंशन है, टू डायमेंशन। तो इसमें हमेशा बात अगर थीटा की करूं तो ये क्या हो गया, रेडियन में। इसको कैसे मापते हैं, रेडियन में। ये भी चीजें क्लियर होनी चाहिए। जब टू डी की बात हो, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस की बात हो, ओके ओके झाजी चलिए थैंक यू नेक्स्ट यहाँ पे कह रहा है एक्स एक्सिस है एक और दूसरा है वाई एक्सिस। तो जब 2D की बात होती है रेडियन में होता है एंगल, देखते हैं ना चाप घुमाते हैं ऐसे, चाप को घुमा देते हैं कहीं ऐसे, कहीं चाप होता है यहाँ से यहाँ चाप घुमा दिए, टोटल कितना होगा 360 डिग्री। तो रेडियन में एंगल कभी भी 360 से ज्यादा नहीं हो सकता, लेकिन एक टर्म होते हैं स्टेरेडियन, आप साइंस में पढ़ते होंगे physics में स्टेरेडियन। ये चीजें क्या हो, ये किसी स्फेयर के लिए बात होती है, किसके लिए, स्फेयर के लिए। सपोज दैट स्फेयर कैसा कि सपोज दैट एक कोई क्यूब होगा, एक कोई क्यूब होगा, उसको समझिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा, क्यूब होगा और यहां से कोई लाइट जल रहा होगा तो क्या एक ही डायमेंशन होगा, क्या उसको स्ट्रेट लाइन में लाइट जाएगा क्या? नहीं, वो मल्टी डायरेक्शन में जाएगा। कहां जाएगा? मल्टी डायरेक्शन में। तो स्टेरेडियन को समझना आपको, स्टेरेडियन को समझना है। यहां से जब कोई लाइट निकला होगा तो इस तरीके से इस टाइप के शेप से निकलेगा, ऐसा शेप से निकलेगा। अगर यहां कोई जल रहा होगा तो वॉल्यूम के रूप में निकलेगा, चारों साइड जाएगा, वॉल्यूम के रूप में चारों साइड जाएगा। क्लियर है? चारों साइड जाएगा। तो यहां पे स्टेरेडियन होता है। यहां पे बात क्या होती है, स्टे, यहां पे जो बात आती है वो होती है स्टे रेडियन, है ना, स्टे रेडियन। स्टे रेडियन क्या होता है, इसमें मैक्सिमम एंगल होती है कितना, 360 को गुना दो से कर दीजिए, क्योंकि आधा स्फीयर यहां आधा स्फीयर नीचे, तो हो गया 720, 720। इसका मतलब स्टेरेडियन होता है 4 पाई। ध्यान समझिए, ये साइंस में भी क्वेश्चन पूछ देता है, इसके ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है कि स्टेरेडियन का मैक्सिमम एंगल कितना होता है। क्योंकि ये किसी स्फीयर वॉल्यूम के लिए बात होती है इसीलिए 4 पाई, और रेडियन की बात होती है तो 2 पाई। क्या रखना है, एक कंप्लीट साइकिल की अगर स्फीयर की बात होगी तो होगी बात 4 पाई की, अगर 2 डायमेंशन की बात होगी तो एंगल हमेशा 360 से कभी भी ज्यादा हो नहीं सकता, 360 से ज्यादा कभी हो नहीं सकता। इस चीज का भी ध्यान रखना है। चलिए अब वही चीजें आती है इस लाइट में। जब कोई लाइट कहीं बल्ब कोई ग्लो करेगा तो उसके एनवायरनमेंट में चारों साइड वॉल्यूम के रूप में जाएगा, तो वहां पे बात आती है स्टेरेडियन की। क्या आती है? स्टेरेडियन की, क्योंकि एक ही एक्सिस तो पकड़ेगा नहीं कि सीधा जा रहा है, ऐसा हो नहीं सकता, वो चारों साइड से पकड़ेगा, तो उसके लिए स्टेरेडियन की वर्ड यहां पे आती है। चलिए मैं यहां पे कुछ बात और कर लूं फिर आपको सिखाऊं, ये इस चीज को रफ कर दूं थोड़ा सा, फिर आप अच्छे से समझ पाएंगे। तो एक चीज और ध्यान रखना है आपको, दो पॉइंट यहां से नोट डाउन कर लेना है कि रेडियन मैक्सिमम डिग्री कितनी होती है, 2 पाई। रेडियन के लिए मैक्सिमम डिग्री कितनी होती है, रेडियन के लिए, रेडियन के लिए कितनी होती है, 2 पाई। और स्टेरेडियन के लिए जो होती है, स्टेरेडियन के लिए कितनी होती है, 4 पाई। ये ऑब्जेक्टिव टाइप के एग्जाम में सीधे पूछे जाते हैं, ऑब्जेक्टिव एग्जाम में सीधे यही नहीं साइंस के क्वेश्चन में भी पूछा जाएगा। चलिए अब क्या कह रहा है यहाँ पे समझिएगा कि ये क्या हुआ, टोटल फ्लक्स। अब समझिए टोटल फ्लक्स illuminations कहता है कि टोटल कितना फ्लक्स गया। अब देखिए यहां पे मान लो इस लाइट के लिए कुछ ऐसा कर्व बना दिया गया होगा कि इतना ही दूर जाए, सपोज दैट इतना ही दूर जाए, तो टोटल फ्लक्स, टोटल फ्लक्स मतलब टोटल लुमिनस, लुमिनस मतलब एक तरीके से हमने बोला लुमिनस मतलब क्या, लाइट, टोटल लुमिनस मतलब क्या, रिफ्लेक्शन, लुमिनस मतलब क्या, लाइट, है ना। तो टोटल लाइट इस पर यूनिट एरिया में कितना पड़ा, अगर इसको एक कर्व से कर दी जाए तो इस इतना एरिया पे कितना पड़ा, इतना एरिया पे कितना पड़ा, तो total luminous per unit area पे जितना पड़ता है उसी को बोला जाता है ल्यूमिनेंस, उसी को बोला जाता है ल्यूमिनेंस। क्या बोला जाता है? ल्यूमिनेंस या ल्यूमिनेसेंस, याद रखिएगा। अब देखिए अगर इसकी दायरा बढ़ा दीजिएगा, अगर इसकी दायरा बढ़ा दीजिएगा और जैसे जैसे पीछे चले जाओगे, सपोज that इसको पीछे जाओगे तो एरिया बढ़ जाएगा, इसको पीछे ले जाओगे तो क्या होगा, एरिया बढ़ जाएगा। थोड़ा सा समझिएगा, यहाँ पे समझने की चीज है कि इसको पीछे ले जाओगे तो एरिया क्या होगा, बढ़ेगा कि नहीं, ये इसका दूरी, ये एरिया बढ़ जाएगा। अगर एरिया बढ़ जाए, सपोज that ये एरिया बढ़ जाए, तो एरिया अगर बढ़ जाएगा और फ्लक्स उतना ही था, इसको डिलीवर करने की क्षमता उतना ही था, तो आपका इल्यूमिनेशन कम हो जाएगा। इसीलिए लाइट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। जो लाइट होता है वो क्या होता है, कम हो जाता है। इस चीज का भी ध्यान रखना है। तो इल्यूमिनेशंस को हम इस तरीके से डिफाइन करते हैं। चलिए कुछ चीजों को और बढ़िया से यहाँ पे डिफाइन कर लिया जाए। यहां से कुछ चीजों को आपको एक चीज तो पता चल गया कि ये जो है ल्यूमिनस फ्लक्स है, टोटल क्या फ्लक्स, और ये क्या उसका एरिया, ये क्या उसका एरिया, कितने एरिया पे पड़ा, और ये क्या है इल्यूमिनेंस, ये क्या है इल्यूमिनेशन या इल्यूमिनेंस। चलिए नेक्स्ट मैं जाता हूं यहाँ पे कि थोड़ी चीजों को और समझना पड़ेगा। यहाँ पे कुछ चीजों को समझना पड़ेगा। एक होता है ल्यूमिनस फ्लक्स, एक होता है ल्यूमिनस फ्लक्स, और एक होता है दूसरा रेडिएंट फ्लक्स। एक होता है ल्यूमिनस फ्लक्स, दूसरा होता है रेडिएंट फ्लक्स। हम इसके बारे में चर्चा कर लेंगे, समझिएगा। यहाँ पे ल्यूमिनस फ्लक्स और रेडिएंट फ्लक्स में डिफरेंस क्या होता है। कहता है कि जो भी लाइट्स होते हैं, ध्यान समझिएगा, जो भी लाइट्स होते हैं, टोटल लाइट्स तो हमारा ल्यूमिनस फ्लक्स और रेडिएंट एक तरीके से सेम भी होता है, एक तरीके से डिफरेंट भी होता है। तो रेडिएंट लाइट जो होते हैं, रेडिएंट लाइट में अल्फा बीटा गामा सारे रे कंसीडर होते हैं। किसी लाइट से निकला हुआ alpha beta gamma visible non visible दोनों लाइट इंक्लूड होते हैं, उसको बोलते हैं रेडिएंट फ्लक्स या रेडिएंट रे, है ना। और जो हमारा बात होती है ल्यूमिनस फ्लक्स, तो ल्यूमिनस फ्लक्स सिर्फ वो फ्लक्स लाइट कंसीडर होते हैं जिसको हम देख सकते हैं, यानी सेवन कलर। अल्फा अपने में कंसीडर नहीं होता, बीटा रे नहीं होता, गामा रे रे कंसीडर नहीं होता। तो ल्यूमिनस फ्लक्स के अंदर ओनली विजिबल, जो ह्यूमन के आई को सेंस करता है वही फ्लक्स होते हैं, वही लाइट्स होते हैं। और जबकि रेडिएंट फ्लक्स की अगर बात की जाए, रेडिएंट फ्लक्स की बात की जाए तो इसमें ह्यूमन को जो भी कलर देख सकता है वो सेवन कलर तो हो गई, उसके साथ साथ ल्यूमिनस फ्लक्स के उसके साथ साथ अल्फा बीटा गामा रे भी जो होते हैं वो भी इसमें इंक्लूड होता है। तो यही दोनों में डिफरेंस आता है, अदरवाइज दोनों चीज तो वही है, किसी में कुछ इंक्लूड है, किसी में कुछ इंक्लूड नहीं है। तो क्या आता है, luminous flux is measure in total amount of visible light. Total amount visible light का कितना है, टोटल अमाउंट विजिबल लाइट का कितना है, ये रहा। अगर कोई सोर्स यहां से रिलीज कर रहा है, कोई सोर्स यहां से रिलीज कर रहा है लाइट, तो टोटल अमाउंट क्या है उस विजिबल लाइट का, Emitted by a lamp, किसी Lamp के द्वारा। It's different from the radiant flux, it's different from the radiant flux. जो रेडिएंट फ्लक्स से थोड़ा सा डिफरेंट होता है। तो luminous flux is the amount of light that human eye sense, जिसको इंसान के आंख क्या करता है, देख सकता है, वही कहलाता है लुमिनस फ्लक्स। और जिसको नहीं भी देख सकता उस लाइट को भी अगर कंसीडर कर ली जाए तो वो आ जाएगा रेडिएंट फ्लक्स में। इसका मतलब रेडिएशन फ्लक्स क्या होता है, it is the measurement of the all electromagnetic radiations. Electromagnetic radiations आपने पढ़ा होगा साइंस के अंदर, ये भी चीजें चलती है। मैग्ने एक होता है क्या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और एक होता है मैकेनिकल वेव, ये सब के बारे में चर्चा किया होगा साइंस में आपने। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में क्या होता है, जितने विजिबल जो सनलाइट से रे आता है वो क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। जो सनलाइट से रे आते हैं वो होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। उसमें क्या होता है, सेवन कलर भी होते हैं और उसके साथ अल्फा बीटा गामा है ना, ये सभी कलर होते हैं, अल्फा बीटा गामा ये सभी कलर होते हैं। तो वही कह रहा है रेडिएंट फ्लक्स जो होता है the measurement of the all electromagnetic radiations emitted including infrared, ultraviolet and visible. Visible तो रहेगा ही, सिर्फ विजिबल होता तो ल्यूमिनस फ्लक्स होता है जिसको हम देख सकते हैं, और जो विजिबल नहीं भी है वो आ गया इसके अंदर, किसके अंदर, रेडिएंट फ्लक्स के अंदर। ये किसमें आ गया, radiant flux, which is the total amount of objective lights. Total amount, किसी लाइट का टोटल अमाउंट। सन के बारे में अगर बात करूं, ये अगर आपका सन है तो सन से निकलने वाला टोटल लाइट किसमें आ जाएगा, रेडिएंट फ्लक्स। किसमें, इसी को ना बोलते हैं रेडिएशन। क्या बोलते हैं जी, रेडिएशन। अगर साइंस में जाते हो इसी को रेडिएशन बोला जाता है, और इस लाइट के टर्म में हम बोलते हैं रेडिएस, रेडिएंट फ्लक्स या रेडिएशन फ्लक्स, है ना। और इसमें से कुछ वेव, कुछ रेंज ऐसा होता है, ध्यान से समझना है, कुछ ही रेंज ऐसा होता है जिसमें विजिबल होता है इंसान के लिए। क्या होता है, विजी विजिबल होता है, जो इंसान देखता है, जिसमें सेवन कलर होते हैं। क्या होते हैं, सेवन कलर, यही दिखता है, बाकी नहीं दिखता। तो वो दिखने वाला जो कुछ सम अमाउंट होते हैं वो हमारे होते हैं ल्यूमिनस फ्लक्स, वही होते हैं ल्यूमिनस फ्लक्स। अगर सन होगा, अगर इस लाइट में सब देखने वाला है तो ये हमारे ल्यूमिनस फ्लक्स होंगे। क्या होंगे, ल्यूमिनस फ्लक्स होंगे। चलिए थोड़ी सी चर्चा और कर लूं मैं यहाँ पे। एक चीज मैंने बोला था, जो कोई सोर्स रिलीज करता है और किसी पे पढ़ के जो आप देखते हो, दोनों में क्या डिफरेंस है। जो कोई सोर्स रिलीज करता है उसी को बोला जाता है लुमेंस, उसी को क्या बोलते हैं जी, लुमेंस। यानी कोई बल्ब कितना लुमेंस से एनर्जी रिलीज कर रहा है, कोई बल्ब कितना, अभी टर्मोलॉजी सिर्फ सिखा रहा हूं, बाकी बहुत सारी चीजें अभी आने वाली है, टर्मोलॉजी सिखा रहा हूं कि लुमिनेंस। और एक चीज ऐसा होता है, देखिएगा, illuminations. Illuminations क्या होते हैं, जब जिस पे कोई चीज पड़ता है वो आपको दिखता है। ये लाइट दिख रहा है, किसी इस लाइट के कारण कोई ऑब्जेक्ट दिख रहा है, तो यही तो है illuminations. Illuminations अगर मैं आपको दिख रहा हूं तो यही तो है illuminations, यानी लाइट का रिफ्लेक्शन, वो रे जिसके कारण आप किसी चीज को विजिबल कर सकते हो, किसी चीज को आसानी से देख सकते हो, इल्यूमिनेशंस है। और ल्यूमिनेंस जो सोर्स को एनर्जी रिलीज कर रहा है तो वहां पे बात आती है ल्यूमेंस की, और जो किसी का दिखता है जिसके कारण रिफ्लेक्शन के कारण आपको दिखता है, illuminations होते हैं। अब कुछ टर्म होते हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, हम उसकी पहले चर्चा करते हैं, जो प-, फिर यहाँ पे आएंगे, पहले उस चीजों की चर्चा करते हैं जो एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पे आइए, ये चीजें एग्जाम में बहुत फ्रिक्वेंट पूछी जाती है, आपके एग्जाम में ये चीजें बहुत फ्रिक्वेंट पूछी जाती है। जैसे कि ल्यूमिनस एनर्जी क्या होता है, ध्यान से समझिएगा एकदम, ये टर्म आपको इंपॉर्टेंट होता है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होगा, इसको आपको याद रखना होगा, ध्यान से समझिएगा, जिसको मैं समझाता हूं बारीकी से। देखिए एनर्जी की बात आती है, जब एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी में बात करूं तो क्या कहता है, पावर इनटू टाइम। एनर्जी क्या कहता है, पावर इनटू टाइम। यहां पे किस चीज से बात हुई है, ल्यूमिनस एनर्जी। तो ल्यूमिनस एनर्जी की बात होगी तो ल्यूमन इनटू सेकेंड, क्योंकि ल्यूमन अपने आप में रे जो रिलीज होता है, लाइट जो रिलीज होता है, उसकी पावर है, एक तरीके से पावर है, उसको टाइम से गुना कर देंगे तो क्या हो जाता है, luminous energy. So lumen second, lumen second इसका आपका क्या होगा, यूनिट। सिंबल में L M S, L M S, इस चीज का ध्यान रखना। चलिए चलिए नेक्स्ट बात करता हूं। पहले तो मैं डिस्कशन नहीं करूंगा आपके कमेंट का, क्योंकि टॉपिक फिर अधूरा सा हो जाता है, झिलिया सा हो जाता है। पहले चीजों को करते हैं, फिर लास्ट में हम डिस्कशन आप लोगों से करेंगे, बेशक करेंगे, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट है ल्यूमिनस फ्लक्स। आपसे पूछ देता, यहां पे सबसे बड़ी कंफ्यूजन की बात क्या होती है, अरे ल्यूमिनस, लक्स, इल्यूमिनेशंस है ना, कैंडला, ये यूनिट है या अपने आप में टर्म है? बच्चे को यही कंफ्यूज होता है कि ये अपने आप में एक यूनिट है या कोई टर्मिनोलॉजी है, इसी में कंफ्यूजन होता है। जैसे अगर कोई बोला ल्यूमिनस फ्लक्स, तो ल्यूमिनस फ्लक्स के जगह पर अगर वही कोई आ, अगर वैल्यू दे दे आपका ल्यूमेन, तो कंफ्यूज हो जाता है। जबकि ल्यूमिनस फ्लक्स के लिए यूनिट आता है ल्यूमेन, ल्यूमिनस फ्लक्स के लिए यूनिट आता है ल्यूमेन। इल्यूमिनेशंस के जगह पे अगर लक्स कर दे, चूंकि वही इसका यूनिट होता है, तो फिर कंफ्यूजन हो जाता है कि ये क्या चीज आ गया। तो ध्यान रखना है कौन कौन सा एलिमेंट है और किसके यूनिट क्या है, इसीलिए सेपरेट किया मैंने। ये टर्म है जो हमारे पैरामीटर्स हैं, ये टर्म वो है जो हमारी यूनिट है, ये टर्म यूनिट है, ये हमारी पैरामीटर है। जैसे कि ल्यूमिनस फ्लक्स, अभी हमने एक देखा था ना illuminations के लिए फॉर्मूला था ल्यूमिनस फ्लक्स बट्टा एरिया, तो ये वाला ल्यूमिनस फ्लक्स, ल्यूमिनस फ्लक्स को किसमें करते हैं इस चीज को भी देख लीजिए। ल्यूमिनस फ्लक्स एक तरीके से ल्यूमिनस पावर है, एक तरीके से ल्यूमिनस पावर है। यहां देखिएगा ये इसको मापते हैं ल्यूमेन में। ल्यूमेन की कॉन्सेप्ट अभी बहुत बेहतरीन तरीके से मैं बताऊंगा। एक बल्ब जो 100 वाट का देखा होगा, प्रैक्टिकली चीजों से अगर मैं समझाऊंगा तो वो चीजें आपको बहुत बेहतर लगेगा। हम कोशिश करते हैं कि अभी वही चीज आने वाला है आपके लिए कि बल्ब में आप कैसे देखते हो। अगर बोलता 1.4 ल्यूमन पर वाट तो उसका क्या मतलब होता है, उन सब चीजों की चर्चा करेंगे। पहले इस चीजों को समझिए। ये जो ल्यूमेन फ्लक्स था पर यूनिट एरिया, तो ये इसका यूनिट होता है क्या, ल्यूमेन। तो ल्यूमेन हो गया, तो यही क्या होता है, इसी को दूसरे तरीके से कैंडला स्टेरेडियन बोला जाता है, कैंडला स्टेरेडियन भी बोला जाता है। ध्यान रखिएगा। अब इसका ल्यूमेन के लिए एलएम यूज कर दिया गया। नेक्स्ट बात करूं ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ये किसको नहीं पता होगा, ये किसको, ये तो आप physics में भी पढ़ते हो। ल्यूमिनस इंटेंसिटी के बारे में अगर कोई बात करता हो तो क्या होता है, कैंडला। किसका कैंडला? क्योंकि आप जब पढ़ते हो साइंस के अंदर तो सेवन फंडामेंटल यूनिट आते हैं, तो ल्यूमिनस इंटेंसिटी साइंस में वहीं से आ गया, आपको कुछ अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं। So luminous intensity is you measured in candela. किसमें? कैंडला, जो होता है ल्यूमन पर स्टेरेडियन, ल्यूमन पर, ल्यूमन पर स्टेरेडियन, ल्यूमन पर स्टेरेडियन, पर स्टेरेडियन में कितना ल्यूमन होता है, ये पॉइंट्स आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको लिख के रखना है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट है ल्यूमिनेंस। ल्यूमिनेंस क्या होता है जी? जो कोई रिलीज करता है, ल्यूमिनेंस रिलीज करता है। इल्यूमिनेंस क्या होता है? जिसपे कोई आ, आ, मतलब कि रिफ्लेक्शंस होते हैं। ल्यूमिनेंस होता है जो रिलीज करता है, इल्यूमिनेशंस क्या होता है? जिसपे रिफ्लेक्शन होकर हमारी आंखों तक वो चीजों का पता लगता है। तो दोनों दो चीज है। ल्यूमिनेंस क्या होता है? ल्यूमिनेंस का जो यूनिट होता है candela per square metre square. क्या होता है? कैंडला पर मीटर स्क्वायर। क्या होता है? कैंडला। ये यूनिट सब ध्यान रखना है। ल्यूमिनेंस क्या होता है? Candela per metre square. Next आइए इल्यूमिनेंस, जिस पे पड़ता है, जिस लाइट के कारण हम आपको दिख रहे हैं, ये इल्यूमिनेशंस है, ये आपको दिख रहा है, इसी कारण मैं दिख रहा हूं, ठीक है। इल्यूमिनेशंस की अगर बात कोई करता है तो इल्यूमिनेशंस के होते हैं लक्स। क्या होता है जी? लक्स। इसी का नाम भी देखे थे, E इक्वल टू क्या होता है? फाइव बटा ए। इसका मतलब इसके जगह पे मैं लक्स लिख सकता हूं। लक्स बराबर क्या होता है? फ्लक्स। ये क्या है? फ्लक्स। तो ये क्या होता है? ल्यूमन। इसको क्या बोल सकते हैं? ल्यूमन पर मीटर स्क्वायर। अब देखिए यही फॉर्मूला बदल गया, यही फॉर्मूला जो इसके मेन पैरामीटर के रूप में था, अब यूनिट के रूप में lux per lumen metre square, lux बराबर ल्यूमन पर मीटर स्क्वायर। तो फॉर्मूला ऐसे भी पूछा जाता है, एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे भी आता है। अगर ये नहीं पूछा एलिमिनेशन बराबर टोटल फ्लक्स यानी ल्यूमन फ्लक्स बटा एरिया, अगर ऐसे नहीं पूछा तो एग्जाम में ऐसे पूछ देता है आपसे, कैसे कि एक लक्स कितने के बराबर होता है, तो कहेंगे ल्यूमन पर मीटर स्क्वायर के बराबर, ल्यूमन पर मीटर स्क्वायर के बारे में, ल्यूमन के बारे में अभी बल्ब से हम बहुत अच्छे से समझेंगे, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बोलता है आपको, तो ये पॉइंट यहां तक बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज का ध्यान रहे, ये चीजें यहां तक बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या होते हैं इल्यूमिनेशंस? क्या होते हैं ल्यूमिनेंस? ल्यूमिनेंस होता है जो रिलीज करता है, इल्यूमिनेशंस होता है जिसके कारण रिफ्लेक्शन होता है, लाइट जो प्रसारित होती है, ठीक है ना। ल्यूमिनस इंटेंसिटी और उसकी तीव्रता होती है, क्या होती है? तीव्रता। ऑब्वियसली किसी की इंटेंसिटी निकालेंगे तो एरिया से भागा ही होगा, एरिया से भागा होता है। चलिए ल्यूमिनस फ्लक्स, फ्लक्स की बात करें, टोटल फ्लक्स ल्यूमेन होता है। ल्यूमेन क्या होता है इसकी जानकारी अभी करेंगे। और ल्यूमिनस एनर्जी की जब बात करता है, ल्यूमिनस एनर्जी की जब बात करता है तो ल्यूमेन पर सेकेंड, ल्यूमेन पर सेकेंड। और भी कुछ चीजों का ध्यान रखना, एक है यहां पे lumen flux density, lumen energy flux density, तो ऑब्वियसली ल्यूमेन सेकेंड, ये देखिए ल्यूमेन एनर्जी डेंसिटी पूछा है, ल्यूमेन ल्यूमिनस एनर्जी डेंसिटी, तो ल्यूमिनस एनर्जी का आपने देखा ल्यूमेन सेकेंड, ये रहा ल्यूमेन सेकेंड, ये रहा ल्यूमिनस सेकेंड, और डेंसिटी है तो पर क्यूबिक मीटर, अगर किसी की डेंसिटी निकाले तो उसका वॉल्यूम से भागा देते हैं अब तो वॉल्यूम में क्यूब आता है, वही चीजें है क्यूबिक मीटर। क्या है जी? क्यूबिक मीटर। चलिए चलिए क्यूबिक मीटर है। एक और इंपॉर्टेंट टर्म, एक और इंपॉर्टेंट यहां से देखते हूं, एक देख लेता हूं क्या ये पूछता है कई बार, ल्यूमिनस एफिशिएंसी क्या होता है। ल्यूमिनस एफिशिएंसी, ल्यूमिनस एफिशिएंसी मतलब ल्यूमन पर वाट, ल्यूमन पर वाट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी हम एक बल्ब से आपको एग्जांपल बताता हूं एग्जैक्ट में ल्यूमन होता क्या है, एग्जैक्ट में ल्यूमन होता क्या है, ल्यूमन पर वाट ये बल्ब से रिलेट होता है। अभी बल्ब के एग्जांपल लेके मैं चीजों को समझाता हूं, ये डाटा आपको पता होना चाहिए। चलिए मैं एक बार चलता हूं वहां पे, मैं उसको चीजों को समझाता हूं एक बार एग्जैक्ट में होता क्या है। देखिएगा एक बार थोड़ा यहां भी देख लीजिएगा, अगर कोई लाइट यहां से रिलीज होता है तो देखिए किस तरीके से ये चलता है, दूरी बढ़ते जाएगा तो इसका भी एक फॉर्मूला आएगा आगे, तो दूरी बढ़ने पे उसकी इंटेंसिटी घटती है, उसकी इल्यूमिनेशन घटता है, ये भी आएगा। पर ये देखिए किस तरीके से एरिया वाइज है, इतना एरिया में चल रहा है, ऐसा ऐसा नहीं है कि किसी स्ट्रेट लाइन में चलेगा, नहीं, लाइट जब होगा तो किसी एरिया में इस तरीके से चलेगा, इतने बड़े एरिया में। तो स्ट्रेट रेडियन जो बात होती है ना, तो ये इस तरीके से देखिए ऐसा एंगल बना रहा है, ऐसा एंगल, बड़ा बड़ा एंगल बन के आगे बढ़ रहा है, कैसा कर रहा है, ऐसा बन रहा है। तो स्ट्रेट रेडियन हमेशा क्या होता है, फोर पाई, कितना होता है, फोर पाई। चलिए मैं कुछ जो बताने जा रहा था उसको देख लेता हूं। ये सौ वाट के बल्ब से इल्यूमिनेशंस को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, एक सौ वाट के बल्ब से इल्यूमिनेशंस को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। आपको पता है इंडिया के अंदर दो सौ बीस वोल्ट अप्रॉक्स रखा जाता है, है ना। ये किसका वोल्टेज की रेटिंग होती है, और पावर की रेटिंग जो होती है इसकी, अगर आपने देखा होगा तो हंड्रेड वाट की पावर की रेटिंग होती है हंड्रेड वाट की। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डिस्कशन मैं कर लेता हूं। एक बल्ब जब ग्लो करता है, आपको पता होना चाहिए, एक बल्ब जब ग्लो करता है तो उस कंडीशन में फिलामेंट का टेम्परेचर कितना होता है, लगभग पच्चीस सौ डिग्री सेल्सियस। कितना होता है जी, लगभग पच्चीस सौ डिग्री सेल्सियस जब कोई बल्ब ऑपरेट हो रहा होता है। कब? ऑपरेटिंग टेम्परेचर, जब ये ऑपरेटिंग टेम्परेचर, इस चीजों का ध्यान रहे, जब कोई बल्ब ग्लो करता है उस कंडीशन में ऑपरेटिंग टेम्परेचर लगभग कितना होता है जी, पच्चीस सौ डिग्री सेल्सियस, पच्चीस सौ डिग्री सेल्सियस। फिलामेंट होता है, इसके अंदर क्या होता है जी, फिलामेंट। अब मैं यहां बात करूं, बल्ब के अंदर एक टर्म होता है, बल्ब की एफिशिएंसी लिखी रहेगी आपको ल्यूमेन पर वाट, और एक ये इनकैंडेसेंट, ये बल्ब कैसा कहलाता है, इनकैंडेसेंट। क्यों? क्योंकि ये इनकैंडेसेंट प्रिंसिपल को फॉलो करता है। इनकैंडेसेंट किसको कहते हैं? जो रेड लाइट प्रोड्यूस करे वो इनकैंडेसेंट कहलाता है, ये भी ध्यान रखना है। जो रेड लाइट प्रोड्यूस करे वो इनकैंडेसेंट के श्रेणी, श्रेणी में आता है। तो जैसे कि सन, सन रेड लाइट प्रोड्यूस करता है, बहुत हीट होता है, उसको भी इनकैंडेसेंट बोला जाएगा। ये एक इनकैंडेसेंट के टाइप में होगा बल्ब, क्योंकि ये बल्ब हीट होकर एनर्जी का क्या करता है, रिलीज करता है, ठीक है ना। अब समझिएगा, ये जो बल्ब है इनकैंडेसेंट Lamp, अगर कोई बात करता हो इनकैंडेसेंट Lamp की कोई अगर बात करता हो तो ध्यान रखिएगा इसकी एफिशिएंसी लिखी रहेगी आपको 1.4 से लेके 1.7 ल्यूमन पर वाट। क्या लिखा रहेगा? 1.4 से लेके 1.7 ल्यूमन पर वाट। बड़ा इंपॉर्टेंट है ये चीज, एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा, ध्यान रखिएगा। तो इसका मतलब है, इसका मतलब है अगर किसी की एफिशिएंसी, ध्यान समझिएगा, अगर इस टाइप के बल्ब की, इस टाइप के बल्ब की एफिशिएंसी अगर 1.4 से 1.7 पर ल्यूमेन वाट है, इसका मतलब एक वाट में ये कितना ल्यूमेन एनर्जी रिलीज करता है, एक वाट में कितना चारों साइड ल्यूमेन एनर्जी रिलीज करता है, यहां पे ध्यान रखिएगा। तो ये कहेगा एक में, एक वाट में 1.4 से लेके एक ऑन एन एवरेज 1.4 से लेके 1.7 तक रिलीज करता है, कितना ल्यूमेन रिलीज करता है। ध्यान से समझना है एकदम बारीकी से। तो बताइए बल्ब की रेटिंग कितनी है? 100 वाट। बल्ब की रेटिंग कितनी है? 100 वाट। लेट्स एग्जांपल इसको ले लेता हूं 1.5 ल्यूमेन, कितना ले लेता हूं जी? 1.5 ल्यूमेन। एग्जाम्पल आसान बनाने के लिए तो क्या हो जाएगा जी, इसमें से किसी एक को ले लो तो 1400 ल्यूमेन होगा। ध्यान से समझिएगा, 1400, 1400 ल्यूमेन होगा। इसका मतलब 100 वाट की बल्ब, अगर 100 वाट की बल्ब में एनर्जी दिया जाए, सोर्स अप्लाई किया जाए, ये कितना ल्यूमेन प्रोड्यूस करेगा? 1400 ल्यूमेन से लेके अगर बात आगे तक करूं 217, इसको कहीं भागा ना समझ लो तुम लोग, है ना, से टू सत्रह सौ ल्यूमेन एनर्जी रिलीज करेगा। ल्यूमेन मतलब लाइट की, ल्यूमेन किसमें मापी जाती है? लाइट में, टोटल फ्लक्स में। टोटल कितना फ्लक्स रिलीज करेगा, टोटल कितना, तो क्या कहे 1700, कितना 1700 ल्यूमेन, कितना सॉरी 1700 ल्यूमेन प्रोड्यूस करेगा। चीजें क्लियर है? 1700 ल्यूमेन प्रोड्यूस करेगा एक 100 वाट का बल्ब। अब समझिएगा, बहुत बारीकी से समझना है। एक 100 वाट की जो पहले बल्ब आती थी वो कितने ल्यूमेन प्रोड्यूस करती थी? 14 से 1700 वाट, चौदह सौ, चौदह से 1700 ल्यूमेन। ल्यूमेन है लाइट को मापने की एक इंटेंसिटी, एक तरीके से lumen flux, total luminous flux होता है। तो समझिए 1400 से 1700। अब यही हो गया क्या, हमारे लिए नया एक और इन्वेंशन आ गया सीएफएल, उसके बाद आ गया एलईडी। अब ये एलईडी का क्या रुतबा था समझिएगा, मैं बताता हूं थोड़ा सा एलईडी के बारे में। यहां पे स्पेस तो नहीं मिल पाएगा, पर मैं एक चीज आपको बता देता हूं कि यहां पे क्या होता है, एलईडी की बात करता है तो मैं इसको थोड़ा सा रफ करना चाहूंगा ताकि चीजों को समझाऊं, चीजों को समझाऊं। यह देखिएगा क्या कहता है कि जो आपका सीएलएफ, सीएफएल सीएफएल जो बल्ब आ गई थी, सीएफएल, एक बार एग्जाम में तो सीएफएल का फुल फॉर्म पूछा गया है, ये एक बार एग्जाम में आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सीएफएल का फुल फॉर्म पूछा गया है, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है बताइए, compact fluorescent lamp, compact fluorescent lamp. अब इसको अपडेट करके ये बनाया गया, उसके बाद अपडेट करके बना क्या एलईडी, उसके बाद अपडेट करके बना क्या एलईडी। अब इसके बारे में सोचिए, कहता है कि जो सीएफएल है आपका, इसकी जो क्षमता होती है एफिशिएंसी की, ये क्या करता है आपको up to fifty, up to fifty lumen, fifty lumen पर वाट एनर्जी तक डिलीवर कर देता है। और ये कहता है कि एलईडी का जो बल्ब आया ये और बेहतर आ गया, up to sixty to seventy lumen, to seventy lumen पर वाट एनर्जी डिलीवर करने लगा। सपोज that, समझिएगा, ये क्या कर रहा है, एक वाट में 1.4 ल्यूमन प्रोड्यूस करता था, 100 वाट में 1400 ल्यूमन प्रोड्यूस करता था, जितना आप देख सकते थे डेली लाइफ में अपने घरों में। लेकिन ये कहता है सीएफएल कि हम एक ही वाट में, एक ही वाट में तो 50 ल्यूमेन दिए, 1400 पुराने के लिए हमको सिर्फ कितना ल्यूमेन देना पड़ेगा, कितना वाट देना पड़ेगा। तो अच्छा कहेंगे अच्छा 50 दे रहा है 1400 के लिए, इसको कितना वाट दे दो, आ, बताइए आप ही कि 1400 के लिए कितना, 28 वाट अगर दे दूं, अट्ठाईस, 28 वाट दे दूं तो ये 100 वाट के बराबर प्रोड्यूस कर देगा, 100 वाट के बराबर प्रोड्यूस कर देगा। तो यही चीजें होती हैं। इसका रेंज भी 50 से 60 होता है, इसका 60 से 70, जितना अपडेट किया जा रहा है चीजें वही बढ़ती जा रही है। तो एलईडी का लगभग वही 60 ल्यूमेन के आसपास, सीएफएल का लगभग इतना ल्यूमेन हर वाट पे। और इसीलिए कम ही वाट पे ये ज्यादा ल्यूमेन प्रोड्यूस कर देता है। इसीलिए देखते हो 14 वाट का एक एलईडी बल्ब आज के डेट में उतना लाइट प्रोड्यूस कर देता है जितना कि पहले का 100 वाट का आपका incandescent lamp, filament lamp produce करता था। इसी को इनकैंडेसेंट बोलते हैं, इसी को फिलामेंट Lamp बोलते हैं। चीजें क्लियर होनी चाहिए, ठीक है ना सर? ठीक है, ठीक है। ये, ये अपडेट होते जा रहे हैं लगातार। अभी भी गूगल करोगे तो ये कहीं पे 60 देगा, कहीं 70 भी देगा, कहीं 80 भी देगा, ये वेरी करते रहता है ना। अगर 100 का लोगे, 100 का लोगे तो 1400 पुराने के लिए सिर्फ 14 वाट चाहिए, है ना। इसका एफिशिएंसी अगर 100 का ले लोगे तो 1400 वाट पुराने के लिए, 1400 ल्यूमेन पुराने के लिए सिर्फ कितना चाहिए, 14 वाट की बल्ब की जरूरत होगी, जो पहले 100 वाट का काम करता था। इसकी अपडेशन लगातार चल रहा है, ये लगातार अपडेट हो रहे हैं। इसकी एफिशिएंसी कैसे और ज्यादा इंप्रूव करे, तो वो सीएफएल को भी क्रॉस कर दिया। बाद पहले सीएफएल, इसके बाद कौन आया सीएफएल, इसको भी पीछे छोड़ दिया। एलईडी इससे ज्यादा इंप्रूव कर गया। एलईडी क्या किया, इससे भी ज्यादा इंप्रूव कर गया। इन चीजों का ध्यान रखिएगा, इसकी इंप्रूवमेंट और है, हो सकता है आने वाले दिनों में कुछ और एनर्जी कंज्यूम कर ले, कुछ ही एनर्जी कंज्यूम करके उतना ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करे। तो रिसर्च लगातार जारी है। तो चीजें आपको पता होना चाहिए कि चीजें हो क्या रही है, चीजें हो क्या रही है, ठीक है ना। तो आई होप आपको पता चला हुआ कि ल्यूमन पर वाट का मीनिंग क्या होता है कि एक बल्ब इतना वाट खा के इतना ल्यूमेन दे रहा है, तो इतना ज्यादा वाट खा के 100 वाट खा के कितना ल्यूमेन प्रोड्यूस कर। ल्यूमेन का मतलब क्या है यहाँ पे, एक तरीके से सेंस ऑफ लाइट है, सेंस ऑफ लाइट है जिसको बोलते हैं ल्यूमिनस फ्लक्स। अगर बोले पर यूनिट एरिया की बात करें तो टोटल ल्यूमिनस, टोटल ल्यूमेन वही होगा जो ल्यूमिनस फ्लक्स होगा, है ना। चलिए चीजें क्लियर है, आई होप चीजें क्लियर होगी। मैं एक बार देख देता हूं। सर जी 1400 ल्यूमेन कैसे आया नहीं पता। अरे एक वाट में अगर वन पॉइंट एक वाट में अगर एक वाट में बोल रहा है कितना, ध्यान समझिएगा, एक वाट में अगर 1.4 ल्यूमेन प्रोड्यूस कर रहा है, 1.4 ल्यूमेन प्रोड्यूस कर रहा है, तो 100 वाट में कितना से गुना हो जाएगा जी, 100 वाट के लिए कितना से गुना हो जाएगा, तो यहां पे आ जाएगा 140, 140 ही ल्यूमेन ने प्रोड्यूस किया तब तो, तब तो कितना हुआ 140 ल्यूमेन ही प्रोड्यूस करेगा। ओके ओके ओके, यहां देखिए कितना ल्यूमेन प्रोड्यूस करेगा 140, एक सेकेंड क्या होगा 140 ल्यूमेन प्रोड्यूस करेगा, 140 ल्यूमेन प्रोड्यूस करेगा, ये ध्यान रखिए। चलिए सही है कैलकुलेशन देखिएगा, अगर 100 के लिए बात करूं, एक वाट के लिए किया तो इतना, और 100 के लिए बात करूं तो 140 ल्यूमेन प्रोड्यूस करेगा, ये भी ध्यान रखना। कितना करेगा 140 ल्यूमेन, कितना करेगा 140 ल्यूमेन, ये देखिए है ना। अगर इसको और करूं या फिर 170 ल्यूमेन या फिर 170, क्योंकि वो अगर अपर लिमिट लोगे तो कितना हो जाएगा 170, कहने का मतलब और अथवा में आप कह सकते हो 170 ल्यूमेन, 1700 नहीं था 170 ल्यूमेन, ठीक है। अब चीजें क्लियर होगी कि ये कम ही वाट में उतना वहां तक पहुंच जाएगा, ये कम ही वाट में वहां तक प्रोड्यूस हो जाएगा। 140 क्या, 140 क्या, 140, हाँ 140 है, वही कर दिया 140 160। कहने का मतलब आपको यहां से क्या करना है, ल्यूमेन के बारे में समझना था कि यहां एक एग्जांपल से मैंने बताया कि आप किसी भी ल्यूमेन को कैसे समझ सकते हो। यहां एक एग्जांपल में बताया, ये एग्जैक्ट में जो बताया जाता है ना कि ल्यूमेन क्या होता है, कि हर एक वाट में कितनी कैपेसिटी होती है लाइट रिलीज करने की, कितनी कैपेसिटी होती है लाइट रिलीज करने की। इसी तरीके से अगर 100 वाट का बल्ब है तो कितना lumen energy, lumen light release करेगा। इसीलिए इसको ओवरकम कर दिया सीएफएल। सीएफएल से कहीं ज्यादा, सीएफएल के अंदर भी कई खामियां थी कि वो आ, बहुत एक लिमिटेड टाइम में डैमेज हो जाता था। उसमें ये था कि आ, वोल्टेज के फ्लक्चुएशन को बियर नहीं कर पाता था, तो कई ऐसी खामियां थी। फिर इसको ओवरकम करके यहां पे आ गया, फिर इसको ओवरकम करके यहां एलईडी पे आ गया, ठीक है ना। तो इन चीजों का ध्यान रखना। ये भी देख रहे हो ना, एलईडी बहुत कम वाट का होता है और उतना ही ल्यूमेन प्रोड्यूस करता है जितना कि 100 वाट का वो, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है चीजें, क्लियर होनी चाहिए, ठीक है ना। तो यहां से चीजें यही उठ के आती हैं कि एक्चुअली में ल्यूमेन क्या होता है। देखिएगा, देखिएगा यहां पे कह रहा है एक 100 watt incandescent light bulb emitted total radiant power of about 1750 lumen. This is for light emitted for all direction. ये पर यूनिट का नहीं है, बोल रहा है कि हर डायरेक्शन में अप्रोक्सीमेट 100 वाट का बल्ब कितना प्रोड्यूस कर दे रहा है, यहाँ पे 1750। तो इसका मतलब ये कितना डाटा लेट्स एग्जांपल लिया होगा, ये लेट्स एग्जांपल कितना लेके चला होगा, ध्यान से समझिएगा। अगर ये कह रहा है कि प्रैक्टिकली एक 100 वाट का बल्ब, ध्यान से समझिएगा, प्रैक्टिकली एक 100 वाट का बल्ब कितना इल्यूमिनेंस प्रोड्यूस करता है, 1750। इसका मतलब पहले जो हमारा बल्ब था इनकैंडेसेंट, इनकैंडेसेंट Lamp था, उसकी एफिशिएंसी अगर बोला जाए एग्जैक्ट डाटा के साथ, यहाँ पे एग्जैक्ट डाटा के साथ, तो उसका कितना हो जाएगा 17.5 ल्यूमन पर वाट, है ना, 17.5 ल्यूमन पर वाट। ध्यान से समझिए, 17.5 ल्यूमन पर वाट। ये एक प्रैक्टिकली, ये एक प्रैक्टिकली डाटा है आपके स-, किसी बल्ब के लिए। ध्यान समझिएगा, किसी बल्ब के लिए कि 100 वाट इंडिकेट, अ, की अगर जो बल्ब होती है इनकैंडेसेंट बल्ब, वो 1750 ल्यूमन प्रोड्यूस करता है। इसका मतलब एक में कितना, यहां समझिएगा, एक में कितना, ये प्रैक्टिकली बात है, एक में कितना, तो आप कहोगे ये इससे गया सर 17.5, कितना लगभग 17.5 ल्यूमन प्रोड्यूस करता है पर वाट, 17.5 ल्यूमन प्रोड्यूस करता है पर वाट। तो ये तो एग्जैक्ट डाटा हुआ, ये क्या हुआ इस बल्ब का एग्जैक्ट डाटा। और हमने एक एग्जांपल लेके बताया कि कोई इनकैंडेसेंट Lamp जो होता है, अगर इसकी एफिशिएंसी इतनी रखी जाए 1.4 से 1.7 के रेंज में, तो एक वाट में उसका मतलब होता है कि इतना लाइट प्रोड्यूस ल्यूमेन प्रोड्यूस किया, तो 100 वाट में कितना 140 ल्यूमेन इंटू दिस, तो क्या हो गया 140 इंटू दिस। लेकिन ये बोल रहा है कि एग्जैक्ट में जो डाटा है, यहां समझिए एग्जैक्ट में जो डाटा है वो कितना है जी, इसकी एफिशिएंसी होती है 100 वाट का टाइपिकल बोल रहा है, उसका 10 टाइम्स 1.7 बोला था तो ये 17 पॉइंट समथिंग होता है, कितना होता है 17 पॉइंट समथिंग होता है। ट्रांसफार्मर कब पढ़ाएंगे, पहले इन सब चीजों को समझो। एग्जैक्ट डाटा कितना कह रहा है, एक बल्ब की, एक इनकैंडेसेंट बल्ब की एग्जैक्ट डाटा कितना कह रहा है, इतना ल्यूमेन पर वाट होता है, इतना ल्यूमेन पर वाट होता है लगभग। ये भी वेरी करता है 14.5 से 14.5 से 17.5 ल्यूमेन पर वाट वेरी करता है प्रैक्टिकली डाटा। ये क्या प्रैक्टिकली। और यहां से समझिए, हमने जो एग्जांपल लेके चला कि अगर इनकैंडेसेंट Lamp की एफिशिएंसी 1.4 से इस रेंज में रहता है तो एक वाट पे उसका मतलब होता है, इसका एफिशिएंसी का इतना का मतलब है कि एक वाट में 1.4 ल्यूमन लाइट रिलीज करता है, एक वाट में कितना 1.4 ल्यूमेन लाइट रिलीज करता है। तो 100 वाट अगर है तो 100 से गुना कर दीजिए, एक एग्जांपल के तौर पे है कि 100 अगर है तो किससे गुना कर दीजिए 100 से, तो 140 ल्यूमेन हो जाएगा।
यही मतलब होता है। और प्रैक्टिकली अगर बोला जाए किसी सीएफएल का तो इससे कई गुना ज्यादा होता है, जैसे 50 ल्यूमेन पर वाट होता है, एलईडी का लगभग 60 ल्यूमेन पर वाट होता है। तो इसीलिए कोई अगर 10 वाट का एलईडी है, 10 वाट का है, तो वो कितना प्रोड्यूस कर देगा, 600 ल्यूमेन। सिर्फ 10 वाट में वो कितना प्रोड्यूस कर देगा, 600 ल्यूमेन। ये चीजें समझ में आनी चाहिए। ये डाटा प्रैक्टिकली है कि 100 वाट में कितना इतना प्रोड्यूस करता है। इसीलिए एक इनकैंडेसेंट Lamp की जो ल्यूमेन होती है पर वाट वो लगभग कितनी होती है, 17.5, 17.5। चीजें क्लियर होनी चाहिए। तो मैं एक डाटा में लिख देता हूं, एक डाटा में लिख देता हूं, यहां पे चीजें, यहां पे चीजें लिख देता हूं कि एक इनकैंडेसेंट 100 वाट की बल्ब जो होती है, 100 वाट की बल्ब की जो एफिशिएंसी होती है, हर वाट में, एक वाट में लगभग कितना प्रैक्टिकली डाटा कर रहा है, 17.5 लगभग, है ना। और इसको कह सकते हो, या फिर ये 16 भी बहुत जगह मिलेगा, बहुत जगह ये 14 तक मिलेगा ल्यूमेन। कितना हर वाट में कितना ल्यूमेन प्रोड्यूस करने की क्षमता होती है, 17, 15, 14। ये ध्यान रखना, ये गड़बड़ नहीं कर देना, इसको लिख देता हूं ठीक से, अथवा 16 और 14 तक भी दिखेगा, है ना, 14 तक भी दिखेगा। और ध्यान रखिएगा, एक सीएफएल की अगर बात करें, सीएफएल की बात करें तो ये एक वाट में, एक वाट में, एक वाट में लगभग यहां पे 50 ल्यूमेन तक, 50 ल्यूमेन तक राइट लाइट रिलीज करता है, ठीक है, दिख रहा है। नेक्स्ट अगर मैं, आ, एलईडी लाइट की बात करूं, फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए इसका, लाइट इमिटेड डायोड, इसका कॉम्पैक्ट, आ, आ, सीएफएल, उल्टा लिख दिया हूं, CFL compact fluorescent lamp, compact fluorescent lamp है ना, इसकी होती है लगभग एक वाट में, ये एक वाट खाएगा तो लगभग कितनी एनर्जी रिलीज कर देगा, 60 ल्यूमेन। कितना, 60 ल्यूमेन, ये भी ध्यान रखना। इसका मतलब है कि ये जो ल्यूमेन की एफिशिएंसी होती है वो किसमें होती है, ल्यूमेन पर, ल्यूमेन पर वाट, ल्यूमेन पर वाट। इसीलिए एलईडी का यूज सबसे ज्यादा होने लगा है, एलईडी का यूज सबसे ज्यादा। स्कीम को भी बताएं, चलिए वो सब बताएंगे, पर ये चीजें आई होप क्लियर हो जानी चाहिए आप लोगों को कि क्या होते हैं ल्यूमिनेंस, क्या होते हैं illuminations, ये सारे टर्मिनोलॉजी को बताना बहुत जरूरी था। इस पे फॉर्मूला डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं, हम टॉपिक वही करेंगे जो एग्जाम नहीं तो बहुत ज्यादा होता है इसके अंदर पढ़ना, हम उन सब टॉपिक को कवर करेंगे जो आपके एग्जाम में डायरेक्ट आते हैं। चलिए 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 चलिए, नेक्स्ट एक टर्म है, यहां पे कुछ टर्म को मैं डिस्कस करूंगा, जैसे कि कुछ टर्म को डिस्कस करूंगा, जैसे कि कह रहा है क्या, ल्यूमिनस फ्लक्स समझिएगा, ल्यूमिनस फ्लक्स अब आया, फिर से वही ल्यूमिनस फ्लक्स आया जिसको इल्यूमिनेशंस में ल्यूमिनस फ्लक्स बटा एरिया से भागा दे रहे थे। ल्यूमिनस फ्लक्स किसमें हमेशा मापा, मापा जाता है? ल्यूमेन में। किसमें? ल्यूमेन में। अभी हमने देखा कि लाइट कितना दिखाता है वो ल्यूमेन में। आई होप ल्यूमेन को आप अच्छे से जान रहे होंगे। Is measurable measure of the total amount of light lamp put out. कोई Lamp कितना टोटल, ये मान लो कोई Lamp होगा तो टोटल कितना लाइट पुट आउट बाहर दे रहा है, टोटल हर एरिया में कितना टोटल, कितना ज्यादा फ्लक्स प्रोड्यूस कर रहा, फ्लक्स मतलब लुमेन, लुमेन फ्लक्स कितना प्रोड्यूस करा, टोटल फ्लक्स को बोलते हैं ल्यूमिनस फ्लक्स। टोटल फ्लक्स को क्या बोल रहे हैं, ये कोई Lamp कितना टोटल प्रोड्यूस कर रहा है, जितना दायरा बढ़ाओगे उतना ही उसकी ल्यूमिनस इंटेंसिटी घटती जाएगी, लेकिन टोटल एरिया में कितना प्रोड्यूस कर रहा है ना। क्या कर रहा है, measure of the total amount of light lamp, कोई Lamp कितना टोटल लाइट प्रोड्यूस कर रहा है उसको मेजर किया जाता है लुमेन में, है ना। नेक्स्ट कह रहा है ल्यूमिनस इंटेंसिटी, इसके बारे में सब जानता है कैंडला। ल्यूमिनस इंटेंसिटी के बारे में सब कोई जान रहा है, इसको क्या बोलते हैं candela. Is measure how brightness beam in a particular direction. Luminous intensity क्या होता है, तीव्रता। ये देखिए तीव्रता, इंटेंसिटी नहीं दिख रहा, ये इसकी इंटेंसिटी है, ये इसकी इंटेंसिटी है, इंटेंसिटी है कि नहीं। ये कितनी तीव्रता, एक बीम जैसे नहीं बना रहा है तो हाई इंटेंसिटी है। इसकी इंटेंसिटी क्या है जी, हाई, हाई इंटेंसिटी है। किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में दे दूं तो इंटेंसिटी बढ़ जाएगी, उसकी दायरा एरिया बढ़ा दूं इंटेंसिटी घटना शुरू कर देता है, इंटेंसिटी घटना शुरू कर देता है। जैसे कि ल्यूमिनेंस, ल्यूमिनेंस की बात करूं, ये ल्यूमिनेंस की बात करूं, इल्यूमिनेशंस की, तो एरिया जब जितना बढ़ेगा इल्यूमिनेशंस घटेंगे, इल्यूमिनेशंस घटेगा तो इंटेंसिटी भी घटेगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है यहां पे समझिए, the lumen the human is a standard unit for the luminous flux, है ना, ऑफ लाइट सोर्स। ल्यूमेन क्या है, the lumen is the, the lumen is the standard unit फिर किसके लिए है जी, ल्यूमिनस फ्लक्स के लिए। ध्यान रखना ल्यूमिनस फ्लक्स के लिए ल्यूमेन क्या है, एक स्टैंडर्ड यूनिट है। जहां पे ल्यूमेन वर्ड यूज किया जाता है इसका मतलब वो ल्यूमिनस फ्लक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है पर यूनिट एरिया, ठीक है ना। चलिए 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 नेक्स्ट कहता है luminous flux is measured in the total amount of visible light emitted by lamp, it's different from radiant flux. ये सब तो लाइन मैं पहले ही बता चुका हूं, ये सब चीजें पहले ही डिस्कस कर चुका हूं। जो इंपॉर्टेंट सेक्शन था अब ध्यान रखें, अब चीजें आपको क्लियर होती जाएंगी। जो इंपॉर्टेंट सेक्शन था ल्यूमिनस एनर्जी क्या होता है ये याद रखना है आपको, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये याद रखना है। ल्यूमेन, ल्यूमिनस फ्लक्स को यूनिट में ल्यूमेन, ल्यूमिनस फ्लक्स को ल्यूमेन, ल्यूमिनस फ्लक्स को ल्यूमेन, ल्यूमिनस एनर्जी को तो ल्यूमेन इनटू सेकेंड, जैसे एनर्जी होता है पावर इनटू टाइम, तो energy lumen per second, lumen second, lumen second गुना नहीं यहाँ पे गुना होगा, भागा नहीं होगा। ल्यूमिनेंस इंटेंसिटी कैंडला कौन नहीं जानता, कैंडला सब जानता है। ल्यूमिनेंस जो एनर्जी रिलीज करता है, जो लाइट रिलीज करता है, उसका candela per square metre, candela per square metre. और इल्यूमिनेंस जो रिफ्लेक्शंस ऑफ लाइट है, जो हमको दिखता है, वो होता है लक्स में। क्या होता है? लक्स में। ये भी चीज ध्यान रखना है, किसमें होगा? लक्स में। चलिए नेक्स्ट मैं बात करूं यहाँ पे और क्या क्या एग्जाम में पूछता है, कई बार ये भी पूछ सकता है ल्यूमिनस एनर्जी डेंसिटी, तो ये होता है ल्यूमिनस सेकेंड, क्या होगा? ल्यूमेन सेकेंड तो हो गया एनर्जी पर क्यूबिक मीटर, क्योंकि डेंसिटी है, ठीक है ना। Luminous efficiency, luminous luminous efficiency किसमें हो जाएगा जी? ल्यूमन पर वाट। एक वाट पे कितना दे रहा है वही उसकी एफिशिएंसी होगी, एक वाट पे कितना दे रहा है यही उसकी एफिशिएंसी होगी। आगे हम बात करेंगे नेचर ऑफ लाइट के बारे में, आगे हम बहुत सारी चीज बात करेंगे, अलग-अलग बल्ब के बारे में भी बात करेंगे। तो नेचर ऑफ लाइट में ध्यान रखना, इनकैंडेसेंट का मतलब होता है हॉट सोर्स, इनकैंडेसेंट का मतलब होता है हॉट सोर्स सच एज जैसे कि सन हो गया, है ना, उसके बाद हो गया ल्यूमिनरीज हो गए, और जैसे कि कोई फ्लेम हो गया, तो ये जो हॉट सोर्स होगा, जो हॉट बॉडी होगा जिससे लाइट रिलीज होता है, उसको इनकैंडेसेंट बोलते हैं। हालांकि इनकैंडेसेंट का एक प्रिंसिपल भी है, इनकैंडेसेंट प्रिंसिपल को फॉलो करता है कौन? हमारा इलेक्ट्रिक बल्ब जो, अ, फिलामेंट बल्ब है, क्या होता है? डी का अंडर रूट है ना, वो फॉर्मूला है, उस पर फॉलो करता है। नेक्स्ट है ल्यूमिनेसेंट, है ना, ल्यूमिनेसेंट किसको बोलते हैं? कोल्ड सोर्स। कौन सा होता है? Cold source. The object is seen in our environment which reflect light to us, जो रिफ्लेक्शन से हमें तक क्या मिलता है? लाइट मिलता है, वो क्या होता है आपका? ल्यूमिनेसेंट। ओके, चलिए, तो ये चीजें हैं, तो इसको आज यहीं पे खत्म करता हूं। ध्यान रखिएगा, इसको प्रॉपर वे में हम लाएंगे। अभी तक आज का जो था वो सिर्फ हम टर्म देख रहे थे, आज हम हर टर्म को देख रहे थे कि लक्स एग्जैक्ट में कहां यूज होता है, है ना, ल्यूमेन, ये सब यूनिट है जिससे मापा जाता है ल्यूमेन। उसके बाद हमने बोला स्टेरेडियन, स्टेरेडियन, है ना, ये सब क्या है? मिजरेबल, जिसको मापते हैं, जिसको क्या करते हैं, जिसको, जिसको मापते हैं, यूनिट है जिसमें मापते हैं, इस यूनिट में मापते हैं, है ना। और क्या नहीं, जैसे कि illuminations, एलु एलिमिनेशंस, ध्यान समझिएगा, एलिमिनेशंस, है ना। उसके बाद आपको हो गया ल्यूमिनस, ल्यूमिनस फ्लक्स, है ना, ल्यूमिनस फ्लक्स। उसके बाद आपसे कोई बोलता है solid angle, solid angle, solid angle, अगर उसमें आपसे कोई बात करता है ल्यूमिनेंस, ल्यूमिनेंस, तो ध्यान रखना ये सब तो डाटा है, ये सब वो डाटा है जैसे कि अगर कोई कहता है लेंथ को, समझिएगा बारीकी से, लेंथ को किसमें मापेंगे तो बोलेंगे मीटर में, समझिएगा किसमें, मीटर में। तो ये कंफ्यूज बच्चे होते हैं कि ल्यूमेन क्या होता है, ये स्टेरेडियन क्या होता है, तो ये भी चीज समझना है। लेंथ कोई पैरामीटर है, लेंथ कोई पैरामीटर है जिसको मापना होगा, तो लेंथ जैसा एलिमेंट को यहाँ से रखिए कि लेंथ जैसे है जिसको मापना पड़ेगा वैसे इल्यूमिनेशन मापे जाते हैं, ल्यूमिनेंस फ्लक्स मापे जाते हैं, सॉलिड एंगल मापे जाते हैं। लेकिन इसकी इकाई क्या होती है? जैसे लेंथ की इकाई मीटर होती है, ऐसे इन चीजों को मापने के लिए लक्स होता है, ल्यूमेन होता है, स्टेरेडियन होता है, ठीक है ना। अगर इसको रिलेट कर दोगे, यहाँ से चीजों को रिलेट करोगे तो ल्यूमेन के लिए लक्स होता है इसकी यूनिट, ल्यूमिनेंस फ्लक्स के लिए ल्यूमेन होता है, ल्यूमेन फ्लक्स के लिए ल्यूमेन होता है। सॉलिड एंगल को किसमें मापा जाता है? स्टेरेडियन में। किसमें? स्टेरेडियन में। तो समझना है लेंथ को अगर बोला चार मीटर, लेंथ कितना है? चार मीटर। वैसे ही इल्यूमिनेशन कितने हैं? तो दस लक्स, बीस लक्स, पचास लक्स। बोलता है ल्यूमिनस फ्लक्स कितना है तो बोलेगा दस ल्यूमेन, बीस ल्यूमेन, तीस ल्यूमेन, है ना। ऐसे बोलता है सॉलिड एंगल तो बोलते हैं इतना रेडियन, स्टेरेडियन, पांच स्टेरेडियन, सात स्टेरेडियन। आपको स्टेरेडियन का मैक्सिमम एंगल कितना होता है? फोर पाई। ये आपको नॉर्मल साइंस में भी पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो आज के क्लास को यहीं पे खत्म करता हूं। बाकी इसमें बहुत सारी चीजें हैं जिसको हम करेंगे। आपको Lamp बहुत इंपॉर्टेंट होता है, Lamp के बारे में ध्यान रखना है, illuminations में ध्यान रखना, बस टर्मिनोलॉजी को समझना है और इसके फॉर्मूले याद रखने हैं और कुछ भी नहीं करना। कुछ फैक्टर है कि कुछ फॉर्मूले होते हैं कि कौन किसका फैक्टर होता है, कौन किसका फैक्टर होता है, हालांकि वो ज्यादा पूछता है नहीं। इसमें टर्मिनोलॉजी को समझना है, इसके फॉर्मूले याद रखना, वही सफिशियंट है। उसके बाद Lamp इंपॉर्टेंट हो जाएगा हमारे लिए, वेल्डिंग इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, तो वो सब चीजें हैं जो हमारे लिए आगे के टर्मिनोलॉजी में आएंगे। आज की क्लास को यहीं पे स्टॉप करूंगा। किसी को कोई क्वेरी है तो बताइए, है ना। क्लास लेंदी नहीं करना है, क्लास में चीजों को समझ रहे होंगे I hope कि ये टर्मिनोलॉजी क्या होता है। बड़ा कंफ्यूजिंग टर्मिनोलॉजी होता है जिसको बहुत बारीकी से आपको समझना होता है। चलिए क्लास बड़ा लंबा हो गया है, ये क्लास बहुत छोटा होना था लेकिन थोड़ा लंबा हो गया, बड़ा हो गया क्लास। ओके, बहुत कोई जुड़े हुए थे, कृष्णा जी, प्रशांत जी, प्रिया जी, रमन कुमार, राजेंद्र जी, विकास, लगातार चलिए आप लोग जुड़ा। हमने सडनली सडनली क्लास अरेंज किया, उसके बावजूद भी आप सभी जुड़े रहे। सर लाइट स्कीम को भी बता दीजिए, आगे चलिए बताएंगे, है ना। Physics, if a copper wire is stretched to make uh, its 0.1% longer than percentage change in resistance. अरे जी हम बताएंगे, अभी वही चल रहा है जो सर्किट सागर चल रहा है ना, वहीं रेजिस्टेंस में स्ट्रेच वाला कंडीशन आएगा कि कितना परसेंट बढ़ जाएगा। पहले तो ये पता कर लेंगे कि बढ़ा कितना परसेंट, उसके बाद अगर परसेंटेज आपका मैथ्स अच्छा होगा तो आपको पता कर लोगे कि अपने आप ही कितना परसेंट बढ़ा। पहले ये पता होना चाहिए नॉर्मल Engineer को कि अगर एक परसेंट खींचा गया तो कितना बढ़ा। अगर ये डाटा पता चल जाएगा इतना में इतना बढ़ा तो परसेंटेज हम अपने आप निकाल लेंगे। चलिए सर्किट सागर में वो आएगा। चलिए सर जी कनेक्शन सॉल्व करना है, क्वेश्चन सॉल्व करना है, होगा सर्किट सागर में क्वेश्चन ही चलेगा। सर रीडिंग के लिए कितने ल्यूमेन की जरूरत होती है और लाइट सोर्स कितने दूर पर होनी चाहिए? ये देखो कम से कम जो है लाइट सोर्स की एक फिक्स दूरी होती है, ये एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग आपको बताया जाता है, पंखे कितनी दूरी पे होनी चाहिए, लाइट कितनी दूरी पे होनी चाहिए, है ना। उसके बाद ये बोला कि रीडिंग के लिए कितनी लाइट्स होनी चाहिए, ये एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग में ये चीजें होनी चाहिए, या एक रफ डाटा के बारे एग्जाम में पूछ देता है, है ना। तो इस सब चीजें का ध्यान रखना है। ये एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग में चलेगा, हालांकि हम चाहेंगे तो इसको इसी के साथ खींच देंगे, ये भी ध्यान रखना, क्योंकि एक एलिमिनेशन आप देखते हो कम लाइट होगा तो एलिमिनेशन एलिमिनेशन कम होते हैं तो आपके आई दर्द करता है, क्योंकि ऑब्जर्व भी नहीं कर पाता उस चीजों को। तो कोई फिक्स डाटा नहीं है, लेकिन एक मिनिमम होना चाहिए, उससे कम रहेगा तो आंख खराब हो जाएगा। जैसे कि अगर 200-300 एल्यूमिनेंस से कम होता है, 200-300 ल्यूमेन से कम होगा तो आपका आई उस चीज को डिटेक्ट ही नहीं कर पाएगा, फिर, फिर आपके लिए वो चीज बेकार है। कम से कम 200-300 ल्यूमेन पर उससे ऊपर ही होना चाहिए। कितना? 200-300 ल्यूमेन से ऊपर होना चाहिए, उसके चीजों को आप अच्छे से देख सकते हो, उससे कम के चीजों को बहुत बढ़िया से नहीं देख सकते। ल्यूमेन की बात कर रहा हूं। चलिए आज एक क्लास को रहने देता हूं, आगे क्लास फिर कंटिन्यू करने वाले हैं जल्दी, ठीक है। Okay, good bye.